आज हम शेयर करेंगे बहुत ही इजी सी बर्फी की रेसिपी जैसे कि आप जान रहे कि अभी फेस्टिवल सीजन है दिवाली आने वाली है तो यह बहुत ही अच्छी रेसिपी एकदम सिंपल सिर्फ थ्री इंग्रीडियंट्स में बनकर रेडी हो जाती है तो चलिए आज हम इ तो सबसे पहले हम लेंगे एक कडाई में दो बड़ी चमबज खी मतलब खी अगर आपको जादा लगता है तो आप जादा भी ले सकते हैं उसके बद हम डाल देंगे एक कप मैदा और मैदा को एक पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चार से पांच मिनट तक हम इसे हम बनाते हैं चार टा आप कब चीनी औरता कब पी olm और नहीं पूड़ के हड़िर से यहां टीगत होने जबनाने लगी है वह अच्छे से पग गया इसमें हुछडू भी आने लगी है ।ो भस हमें इतना भूनना है यहां भूनना है और इसके बाद जब हमारी चाशनी एक तारकी बन जाए तो हमें यहांपर चाशनी इसमें डॉल एकता कर दों एकतारद से pray जो एक तार की चाशनी की बर्फी होती वो तुरंत सेट होती है आप देख सकते किती जल्दी यह सूपती है इसके बाद उपर से थोड़ा ड्राइफ रूट्स डाल देंगे तो मैंने यहां पर पिस्ता डाला है और इसको अच्छे से सेट कहोने के बाद हम इसको पीस में कट क अच्छी से फटा फट तीन रेसिपी वाली हमारी बर्फी बनकर त्यार हो गई है आप इसे जरू ट्राइब कीजिएगा बहुत ही डिलिशेस बनती है बहुत अच्छी और बहुत ही जटपट बनकर त्यार हो जाती है तो कैसे लगे आप लोग को यह मेरी त्री इंग्रीड परफी की रेसिपी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना एंड प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल मिलते हैं फिर ऐसे ही अच्छी से वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइबाइब झाल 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 झाल